तो डियर स्टूडेंट, ये है हिंदी का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है। इस वीडियो से उन सभी छात्रों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है जिनकी परीक्षा आने वाले दिनों में कल परसों या फिर जब भी है, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप सभी को मालूम है कि भाई हिंदी में दो पेपर होते हैं पर सब्जेक्ट के, हालांकि हर सब्जेक्ट में होते हैं, हिंदी में ही क्यों, सब सब्जेक्ट में होते हैं फिफ्थ सेमेस्टर में, आप सभी को मालूम है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हिंदी के सेकेंड पेपर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड उसके आंसर के बारे में, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस मॉडल पेपर में आपको बताएंगे कौन-कौन से परीक्षा में आपके प्रश्न आ सकते हैं। इसके अलावा हमने क्वेश्चन आंसर की पूरी पूरी पीडीएफ तैयार की है, जो कि हम आपको देने वाले हैं। लेकिन पहले जान लीजिए कि मॉडल पेपर किस प्रकार का था सेकेंड पेपर का, और उसमें से कौन-कौन क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा ताकि आपको हेल्प मिल सके, ठीक है। हमारा उद्देश्य यही रहता है कि आपको किसी प्रकार अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड करके आप एग्जाम में तैयारी करके जाएं और सफलतापूर्वक पास हों, बस। ओके, पूरा डिटेल आपने देख लिया यहाँ पर, ठीक है। अब बढ़ते हैं अति लघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर। ओके, छात्रों के द्वारा पेपर भेजे जाते हैं, मतलब क्वेश्चन पेपर तो हो सकता है आपको ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे। अति लघुत्तरीय का भैया पहला प्रश्न था कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य तथा उसके रचनाकार का नाम बताइए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन परीक्षा में कई बार आ चुका है, गारंटी है ये प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसने की पूरी उम्मीद है कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन है तथा इस जो महाकाव्य प्रथम उसके रचनाकार कौन है, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि भूषण के किन्हीं तीन रचनाओं के नाम लिखिए, ये भी महत्वपूर्ण है। भूषण से जुड़ा भी जो एक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में जरूर फंसेगा, ध्यान रखेंगे। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि हरि औध, जो कि ये भी बहुत ही पॉपुलर, अ, हिंदी के साहित्य के बहुत ही पॉपुलर लेखक हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि हरिऔध किस युग के कवि हैं, इनके प्रसिद्ध महाकाव्य का नाम बताइए, ये किस युग के रचनाकार हैं और इन्होंने कौन से एक बहुत ही पॉपुलर महाकाव्य को लिखा है, उसके बारे में आपको परिचय देना है, लिखना उसका नाम, और बहुत महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि साकेत महाकाव्य किसकी कृति है, इस रचना पर कौन सा पुरस्कृत मिला है। तो साकेत बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। ये भी हमेशा जहाँ तक मुझे जानकारी कई बार परीक्षा में आ चुका है। अगला प्रश्न है आप लोगों के समस्त कि राम की शक्ति पूजा का प्रतिपाद्य बताइए। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, अगर तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न को। अगला है कि हिमतरंगिणी किसकी काव्यकृत है, इस रचना पर कौन सा पुरस्कार मिला, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है इस बार आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। हालांकि जो जो ज़्यादा चांस है आने के आपकी परीक्षा में वो हम आपको प्रश्न बता रहे हैं, बाकी हैं तो भैया सारे महत्वपूर्ण प्रश्न भाई इसी बार 2023-24 में पूछे गए हैं तो महत्वपूर्ण तो है ही, लेकिन जो ज़्यादा आने के चांस हैं, जो पक्का फंसने के चांस है, उनको हम आपको ज़रूर बताएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अटल बिहारी वाजपेयी की प्रमुख रचनाओं के नाम लिखे, ये इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, अस्सी प्रतिशत महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा गान की रचना कब और किसने की थी? ये भी प्रश्न हमेशा नहीं आता है, कभी कभार आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसका उत्तर इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। इन सभी का उत्तर आपको डिटेल से पीडीएफ में मिलने वाला है, तो ध्यान से वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, ठीक है। कहाँ पर पीडीएफ मिलेगी, कैसे मिलेगी भी बता रहे हैं हम आपको। अगला प्रश्न है कि श्याम नारायण पांडे के दो प्रमुख महाकाव्य, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। शहीद, ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, मतलब कि अगला भी प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इग्नोर करेंगे। हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताने वाले हैं क्योंकि आप सभी को, हम आपको, हमें हमें भी मालूम है और आपको भी मालूम है कि आप वीडियो कब देखते हैं ना। बहुत सारे छात्र तो वीडियो को एक दो दिन पहले देखते हैं, ठीक है। तो उनको मैं क्या बताऊं, इस प्रश्न का उत्तर तैयार करेंगे तो पता चले या ना आए तो आप लोग कहेंगे कि आया ही नहीं सर, ठीक है। तो हम वही सारे क्वेश्चन आपको प्रेफर करेंगे, वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करेंगे जो परीक्षा में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार भी आने की उम्मीद है, वही सारे क्वेश्चन बता रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान से वीडियो को बने रहेंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लघुत्तरीय हो गए, अब लघुत्तरीय, लघुत्तरीय में आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं और कुछ आपको पैराग्राफ पद्यांश दिए जाते हैं जिनकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है, ठीक है। तो आपको कुछ इस प्रकार पद्यांश दिए जाएंगे, जैसे कि लिखा है कि निम्नलिखित पद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए, ठीक है। और, और जो आपका पद्यांश है इसका नाम है विविध कला इच्छा अमित ज्ञान अनेक प्रकार, ठीक है। तो ये जो पद्यांश है या फिर जो पैराग्राफ है किस संदर्भ में आपको लिखना पड़ेगा, पहले संदर्भ लिखना पड़ेगा, फिर प्रसंग लिखना पड़ेगा, फिर आपको व्याख्या लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो संदर्भ में आपको यही लिखना होता है भैया ये कौन से लेसन से लिया गया, इसके राइटर यानी कि लेखक कौन है, ठीक है। और प्रसंग में आपको इसके बारे में इसका सार बताना होता है कि इस पैराग्राफ में है वाकई में क्या, व्याख्या में इसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है, मतलब डिटेल में इसको हिंदी में एक तरीके से लिखना होता है कि मतलब क्या है इसका, ठीक है। तो इस प्रकार आपको पद्यांश दिए जाएंगे, उनको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। ऊपर वाले के बारे में अगर आपको जानकारी है तो इसका संदर्भ सहित व्याख्या कर सकते हैं, अगर नहीं जानकारी है तो आप नीचे वाला जो अथवा करके दिया गया इसका संदर्भ सहित व्याख्या कर, कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे ज़्यादा मतलब इसमें बताने की आवश्यकता नहीं क्योंकि आप फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र हो तो काफ़ी एक्सपर्ट भी हो गए हैं, ठीक है, आप लोग जानकार हो गए, ओके। तो इस प्रकार आपको पैराग्राफ दिए जाएंगे। अब बढ़ते हैं हम और भी क्वेश्चन की ओर। चार पैराग्राफ करीब दिए जाते हैं जिसमें से दो का आप लोगों को संदर्भ से व्याख्या करनी होती है। अलग अलग यूनिवर्सिटियों में अलग अलग रूल्स होते हैं, ठीक है। लगभग लगभग दो तो पैराग्राफ के आपको संदर्भ से व्याख्या करने ही होते हैं, ठीक, कन्फर्म है ये। अब लघु उत्तर में कुछ क्वेश्चन भी होते हैं, उनके बारे में ध्यान थोड़ा हम देते हैं। प्रश्न ये है कि पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता पर प्रकाश डालिए। पृथ्वीराज रासो से जुड़ा एक क्वेश्चन फंस जाता, वो तो वो भी हमेशा नहीं, लेकिन कभी कभार एक प्रश्न जरूर फंसता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो पृथ्वीराज रासो के बारे में आपको थोड़ा परिचय पढ़ लेना है, इनका ध्यान रखेंगे। माखनलाल चतुर्वेदी की काव्यगत विशेषताएं, ये भी हमेशा नहीं रिपीट होता, कभी कभार होता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। सुभद्रा कुमारी चौहान, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुभद्रा कुमारी चौहान की राष्ट्रीय भावना के बारे में आपको पढ़ लेना है, पॉपुलर क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की इस बार आपकी उम्मीद है, ठीक है। सोहन लाल द्विवेदी का काव्य राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत है, इस कथन पर प्रकाश डालिए। तो सोहन लाल द्विवेदी जिससे जुड़ा क्वेश्चन फंस सकता है, ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा आप तैयार कर लेंगे, ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है।
अगला कि कदम मिलाकर चलना होगा कविता का सारांश लिखिए। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, इस प्रश्न को आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। जो जो महत्वपूर्ण है, जैसे कि इसमें पृथ्वीराज रासो वाला महत्वपूर्ण है, माखनलाल चतुर्वेदी वाला भी है, ठीक है, सुभद्रा वाला भी है, सोहनलाल द्विवेदी वाला मतलब कभी कदार आता है, ठीक है, लेकिन माखनलाल और पृथ्वीराज रासो वाला ये कुछ ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है, पर सुभद्रा वाला, ठीक है, ये महत्वपूर्ण है। बाकी अगला जो नाइन नंबर है ये आने की उम्मीद नहीं, तो आप इसे इग्नोर ही कर सकते हैं, ओके। तो आपको लघु उत्तर में कुछ इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे जिनका उत्तर आपको देना होता है, ठीक है, करीब करीब 200 शब्दों में। अब आ जाएंगे हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की ओर। दीर्घ उत्तर में देख लेते हैं कौन कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाने की उम्मीद है, और इन प्रश्नों का उत्तर आप लोगों को करीब करीब 500 शब्दों में देना होता है लघु उत्तरीय का, ठीक है। और उसके लिए आपको प्रति प्रश्न के लिए दो नंबर वो दस नंबर दिए जाते हैं। दो प्रश्नों का उत्तर देना होता है, प्रति प्रश्न का उत्तर 500 शब्दों में, और प्रति प्रश्न के लिए आपको उत्तर मतलब कि नंबर मिलेंगे दस। दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए, बीस नंबर ले जाइए, ऐसा कहने का मतलब है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन पे। लगभग लगभग चार क्वेश्चन दिए जाते हैं दीर्घ उत्तरीय में, लेकिन किन्हीं दो ही का उत्तर देना होता है। तो पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का मूल्यांकन कीजिए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है। तो राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त के बारे में इनका पूरा जीवन परिचय, इनकी प्रमुख रचनाएं, ठीक है, इन्होंने अपने साहित्यिक क्षेत्र में क्या-क्या योगदान दिया है, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, गारंटी वाला क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेगा ही फंसेगा। और गारंटी वाला अगला भी question hundred percent very very important question है कि जयशंकर प्रसाद के काव्य, ठीक है, सौष्ठव पर प्रकाश डालिए। लेकिन आपको ध्यान रखना, पहले तो आपको जयशंकर प्रसाद जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लेना है, ठीक है, उसके बाद इनकी रचनाओं के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है, और यही आपको तैयार करना है कि जीवन परिचय में आपका सब आ ही जाएगा, जन्म, मृत्यु, प्रमुख रचनाएं, शिक्षा दीक्षा, गुरु, ठीक है, और शिक्षा क्षेत्र में इनका क्या योगदान रहा है हिंदी साहित्य के क्षेत्र में, ये सब आपको लिखना है इसमें। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। और ऐसा प्रश्न हो सकता है कि ए, हिंदी राष्ट्रीय काव्य के क्षेत्र में या फिर राष्ट्रीय मतलब कि हिंदी को जो सब्जेक्ट है, ठीक है, ए, ये सेकंड पेपर राष्ट्रीय काव्य में क्या योगदान है जयशंकर प्रसाद जी का, ये आपको लिखना आ सकता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला भी क्वेश्चन जो है सेम उसी प्रकार है, रामधारी सिंह दिनकर की राष्ट्रीय भावना पर प्रकाश डालिए, या फिर रामधारी सिंह दिनकर जी राष्ट्रीय कवि हैं, इसके बारे में क्वेश्चन हो सकता है। तो कुल मिला के ये जो प्रमुख क्वेश्चन है ये है, ये है, इन तीनों जो कवि हैं इनका जीवन परिचय, इनकी प्रमुख रचनाएं, इनकी काव्य की प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, और ये जो राष्ट्रीय कवि की या फिर राष्ट्रीय कवि के रूप में इनको किस नज़रिए से देखा जाता है, फिर राष्ट्र कवि के बारे में थोड़ा-थोड़ा राष्ट्र कवि मतलब कि राष्ट्र के हित में कुछ रचनाएं कवियों ने लिखी हैं, ठीक है, राष्ट्र के यानी कि देश के हित के लिए, तो उन रचनाओं के बारे में थोड़ा आपको डिटेल में लिखना होगा, ठीक है। ये तीनों के तीनों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला इतना महत्वपूर्ण है, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि गीतकार गोपाल दास नीरज का मूल्यांकन कीजिए, ये महत्वपूर्ण है, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, ओके।
बाकी जो जो मैं प्रश्न बताया उस मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर में उन सभी प्रश्नों का आपको उत्तर तैयार कर लेना है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, इनका तैयार कर लेंगे। उसके बाद मैंने एक महासंग्राम, ध्यान सुनेंगे, महासंग्राम, ठीक है, वीडियो बनाई है, प्लस उसका पीडीएफ भी बनाया है जिसका नाम है महासंग्राम पीडीएफ। तो उस पीडीएफ को हम आपको Telegram, व्हाट्सएप पे दोनों पे प्रोवाइड करा देंगे, लेकिन जो छात्र में मैसेज करेंगे उन्हीं को मिलेगी। तो उस पीडीएफ में जो जो क्वेश्चन, उस उस वीडियो में आपको क्वेश्चन भी दिए गए हैं और उसके सामने उसका उत्तर भी दिया गया है, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्वेश्चन उत्तर दोनों है। तो उस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिएगा और उसमें दे, दिए गए जितने भी क्वेश्चन हैं उतने अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपको एग्जाम में पासिंग मार्क यानी कि आप 40 से 50 नंबर तो आसानी से ला पाएंगे, पक्का श्योर है, ठीक है, ओके। लेकिन आपको क्या इधर उधर कुछ जाना नहीं, सिंपल से Telegram पे जाइए, व्हाट्सएप पे जाइए, मैसेज करिए, हम आपको दे देंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। लेकिन कोई छात्र मैसेज नहीं करते, वीडियो यहाँ तक देखते ही नहीं, तो बात ही क्या करें हम। फिलहाल आपकी इच्छा है, हम अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम करें या ना करें वो आपकी जिम्मेदारी है। और आज की इस वीडियो में से इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।